नमस्कार, बीएससी सेकेंड ईयर। चलिए बेटा क्लास शुरू करते हैं। <clears throat> इसमें आज जो हमारे को टॉपिक पढ़ना है वो है Velocity और Acceleration का पार्ट टू है ये। और इसके पहले हमने थर्ड यूनिट में पार्ट वन जो पढ़ा था उसमें त्रिज्यीय और अनुप्रस्थ वेग था, यानी कि त्रिज्यीय दिशा में जब हमारे पास कोई कर्व है, कोई कर्व पे कण गति कर रहा है तो उसके ध्रुवीय समीकरण के द्वारा हम क्या निकालते थे, उसके Velocity और Acceleration यानी वेग और त्वरण निकालते थे। त्रिज्या यानी आर के डायरेक्शन में, अनुप्रस्थ मतलब उसके लंबवत डायरेक्शन में हम निकालते थे। ठीक है, यहाँ पर थोड़ा सा अंतर है। यहाँ पर जो कर्व आपको दिया होगा वो नैज सूत्र के रूप में दिया होगा, इसका मतलब अभिलंब के रूप में दिया होगा। अभिलंब जैसा आप जानते हैं कि वक्र के किसी बिंदु की स्पर्श रेखा पर वक्र के केंद्र से डाला गया लंब जो होता है वो अभिलंब कहलाता है। तो उसके रूप में यदि कोई इक्वेशन होता है तो वो नैज रूप का समीकरण कहलाता है या फिर पीडल फॉर्म कहलाता है। तो उसी को हम क्या यहाँ यूज कर रहे हैं। इस तरीके से हमारा कर्व है, जैसा कि आप यहाँ देख सकते हैं। ये जो चित्र है इसको देखिएगा, इस चित्र में आप देख सकते हैं कि एक कर्व बना हुआ है, ए से बी तक हमने उसका चाप लिया है, दो बिंदु हमने लिए हैं पी और क्यू लिए हैं, और यहाँ पर ये समय टी और टी प्लस डेल टी के बीच में कण की स्थिति दिखाते हैं। जो स्पर्श रेखा का एंगल है एक्स एक्सिस के साथ, एक्स एक्सिस के साथ जो एंगल बन रहा है वो साई है, और टी प्लस डेल टी के समय साई प्लस डेल साई है, तो बीच का जो एंगल है वो डेल साई है। जब हम इस डेल साई को जीरो की ओर करते हैं, इसका मतलब क्यू को पी की ओर ले जाते हैं, तो इंस्टेंटेनियस Velocity जो हमको मिलती है वो स्पर्श रेखा के घूमने का जो या चेंज होने की जो दर है वो हमारी क्या होती है, स्पर्श रेखीय वेग। तो स्पर्श रेखीय वेग जो होगा, स्पर्श रेखीय वेग जो होगा वो हम दिखाते हैं किससे, D S by D T, जहां पे एस जो होता है वो चापीय दूरी कहलाता है। चापीय दूरी याद रखिए, चापीय दूरी अलग कैसे है। चापीय दूरी का मतलब है कि किसी कर्व के चाप के ऊपर तय की गई दूरी। जो दूरी हम कहते हैं स्ट्रेट, हम सीधी सीधी दूरी कह रहे हैं, डी लिख रहे हैं। डी अलग होता है, डी मतलब क्या होता है, डिस्टेंस, यानी कि सीधी रेखा पे चला गया डिस्टेंस ए और बी के बीच में। एस जो होता है वो क्या होता है, ए और बी को मिलाने वाले चाप पे चली गई दूरी जो होती है वो क्या कहलाती है, एस कहलाता है। इसी तरीके से जो अभिलंबिक वेग होगा, अभिलंबिक वेग, लंबिक वेग ये होता है सदैव, याद रखिएगा क्या होता है, जीरो होता है, यानी अभिलंब की दिशा में त्वरण में कोई परिवर्तन नहीं होता है। ठीक है, चलिए परिणामी हम आगे निकालेंगे, परिणामी भी इसमें आएगा। फिर इसी तरीके से स्पर्श रेखीय और अभिलंबिक त्वरण जो होगा, स्पर्श रेखीय त्वरण, स्पर्श रेखीय त्वरण यानी वेग में परिवर्तन, उसको हम दिखाते हैं d square S by D T square, या फिर इसको आप लिख सकते हो v d v by D T, इस तरीके से। और जो अभिलंबिक त्वरण होता है, अभिलंबिक त्वरण ये हम दिखाते हैं किससे, वी स्क्वायर अपॉन रो, जहां पर रो किसके बराबर है, रो है D S upon D psi, यानी कि चापीय दूरी में परिवर्तन जब एंगल में परिवर्तन हो रहा हो तब। अब परिणामी वेग जो हमारा होगा वो होगा रूट ऑफ रिजल्टेंट निकालेंगे हम, D S by D T का स्क्वायर प्लस जीरो का स्क्वायर, यानी क्या मिल गया already D S by D T. इसी तरीके से परिणामी त्वरण जो हमारा होगा वो किसके बराबर होगा, root of D square S by D T square का whole square plus V square upon rho का होल स्क्वायर, इस तरीके से। बेसिकली अगेन किसका क्वेश्चन बनता है ये डिफरेंशिएशन का, क्योंकि आप देख सकते हैं बहुत बार डिफरेंशिएशन करना है हमको, D S by D T निकालना है, ये चीज़ निकालनी है। इसी तरीके से हमको D square S by D T square निकालना है, हमको रो निकालने के लिए भी क्या करना पड़ेगा, डिफरेंशिएशन करना पड़ेगा। तो ये सारी चीज़ें डिफरेंशिएशन है, और डिफरेंशिएशन दिया होगा तो हमको क्या करना पड़ेगा, इंटीग्रेट करना पड़ेगा, ठीक है। अब एक सवाल से समझते हैं। हमारा सवाल है, एक बिंदु समान चाल वी से cycloid S is equals to four A sine psi पर गतिमान है, पथ के किसी बिंदु पर त्वरण ज्ञात कीजिए। त्वरण यानी हमको क्या क्या निकालना पड़ेगा, D S by D T का स्क्वायर निकालना पड़ेगा और क्या निकालना पड़ेगा, वी स्क्वायर अपॉन रो निकालना पड़ेगा। ये दोनों चीजें हमको निकालनी, ठीक है। कैसे निकालेंगे इसको, हमको क्या दिया हुआ है, साइक्लॉइड का समीकरण। साइक्लॉइड का समीकरण क्या है दिया हुआ है, S is equals to four A sine psi, ठीक है, ये पहला हो गया, ठीक। फिर हमको क्या दिया हुआ है, इसका जो आ, क्या बोल रहा है, समान चाल v से, तो जो स्पर्श रेखीय वेग है, क्या दिया हुआ है, स्पर्श रेखीय वेग d s by d t, ये किसके बराबर दिया है, v की, और ये कैसा है, अचर है, ठीक है। अब ये अचर है, इसका मतलब स्पर्श रेखीय त्वरण जो होगा, स्पर्श रेखीय त्वरण ये किसके बराबर हो जाएगा, ये बराबर हो जाएगा d square S by D T square. Constant का डिफरेंशिएशन क्या होता है, जीरो हो जाता है, ठीक है। स्पर्श रेखीय त्वरण क्या हो गया, जीरो हो गया। यानी कि हम क्या कर सकते हैं, हम लिख सकते हैं इस तरीके से, हम लिख सकते हैं इस तरीके से Rho is equals to D S by D psi, जो कि है वक्रता त्रिज्या, ये हो जाएगा, डिफरेंशिएट कीजिए इसका फोर ए कॉस साई, ये मिला। यानी हम क्या लिख सकते हैं, D S by D S by ये हो जाएगा, sorry D S by D square S, एक मिनट ये गड़बड़ है, इसको मिटाया जाए। हमको निकालना है क्या, हमको निकालना है ये त्वरण, अभिलंबिक त्वरण। तो अभिलंबिक त्वरण क्या हो जाएगा हमारा, वी स्क्वायर अपॉन रो, यानी कि V square upon four A cos psi. ठीक है, ये मिल गया हमको। ओके, चलिए परिणामी त्वरण, परिणामी त्वरण क्या हो जाएगा, root of D square S by D T square का whole square plus V square upon rho का होल स्क्वायर। तो यहाँ से आपको मिलेगा रूट ऑफ, ये तो हो गया zero plus V square upon four A cos psi का होल स्क्वायर। यानी आपको क्या मिल गया, सीधा सीधा यही मिल जाएगा V square upon four A cos psi. ठीक है, ये मिला। इसको हम किस रूप में लिख सकते हैं, इसको लिख सकते हैं V square upon four A root of one minus sine square psi. और साइन स्क्वायर साई की वैल्यू यहाँ से समीकरण एक से, समीकरण एक से हम रख सकते हैं we square, यानी इस समीकरण से हमको रखना है, इसको हम रख सकते हैं four A root of one minus S upon four A का होल स्क्वायर। यानी कि आप लिख सकते हैं किस तरीके, क्या लिख सकते हैं इससे, इससे आप लिख सकते हैं फोर ए से फोर ए कैंसिल हो जाएगा रूट के बाहर, तो आपको मिलेगा V square upon root of sixteen A square minus S square. ये आपका क्या हो गया, आंसर हो गया। ठीक है, इस तरीके से आपको निकालना है। सिंपल क्या करना है, डिफरेंशिएशन करना है, कभी-कभी इंटीग्रेट करना है, जैसे कि इस सवाल में। अब सवाल को देखिए, समतल वक्र पर गतिमान कण के स्पर्श रेखीय और अभिलंबिक त्वरण सदैव अचर रहते हैं, तो टी समय में कोण के घूमने की गति समीकरण psi is equals to A log plus one plus B T के द्वारा दी जाती है। ठीक है, अब यहाँ पे इंटीग्रेट करना पड़ेगा, तो इंटीग्रेट कैसे करेंगे, अब यहाँ पे क्या दिया हुआ है, ठीक है, स्पर्श रेखीय त्वरण, त्वरण ये किसके बराबर दिया हुआ है? D square S by D T square किसके बराबर है? म्यू के बराबर। ये मान लेते हैं लैम्डा के बराबर, जो कि क्या है? अचर। ये दीजिए समीकरण एक। इस तरीके से अभिलंबीय, अभिलंबिक त्वरण ये किसके बराबर है? V square upon rho is equals to mu, ये भी क्या है? अचर। ये हो गया। ओके, चलिए सॉल्व करते हैं इसको। तो यहाँ से देखिए, जब हम इंटीग्रेट करेंगे एक को, एक के समाकलन से, तो ये हो जाएगा d S by D T is equals to lambda T plus C, और ये किसके बराबर होता है? वी, यानी क्या? वेग के। तो वेग यानी we square यहाँ पर रखने पर, है ना, और इससे देखिए दो से we square by rho, इसको हम लिख सकते हैं d S by D T into D S by D T, और रो किसके बराबर हमने पढ़ा है? D S upon D psi. तो एक दोनों को कंबाइन करने पर, इसको और इसको कंबाइन करने पर ये हो जाएगा d psi upon D T into D S by D T. ये क्लियर है, ये क्लियर होना चाहिए आपको। ऐसा क्यों कर रहे हैं? ऐसा हम लोग इसलिए कर रहे हैं, और ये किसके बराबर है? म्यू के बराबर, समीकरण दो से। किस लिए कर रहे हैं? क्योंकि हमको क्या लाना है, हमको साई लेकर आना है, ठीक है, हमको ये चीज़ लेकर आनी है, इसलिए हम साई ला रहे हैं यहाँ पर, नहीं तो हम क्यों लाएंगे, ठीक है। अब ये डिफरेंशियल इक्वेशन बन गया। अब इस डिफरेंशियल इक्वेशन को हम क्या करेंगे, सॉल्व करेंगे। D S by D T की वैल्यू भी हमको मिली हुई है, तो del psi by del T lambda T plus C is equals to mu, या फिर d psi by D T is equals to mu upon lambda T plus C. Integrate करने पर समाकलन से क्या हो जाएगा, psi is equals to mu T upon, sorry mu T नहीं आएगा, गलत कर रहे हैं, गलत कर रहे हैं, मिटाया जाए इसको, वन अपॉन है, है ना, वन अपॉन है, इसलिए अलग तरीके से डील होएगा ये। ये होगा mu upon lambda T plus C का integration D T plus C one. Okay, तो यहाँ से आ जाएगा ये psi is equals to, integrate करने पर आएगा म्यू अपॉन लैम्डा आएगा, और क्या आ जाएगा log lambda T plus C is plus C one. इसको दीजिए समीकरण तीन। अब हमको सी वन की वैल्यू निकालनी, तो सी वन की वैल्यू के लिए देखिए प्रारंभ में T बराबर ज़ीरो पर साई बराबर ज़ीरो, यानी जब स्टार्ट होता है कण तब कोई एंगल नहीं बनता है। जब कोई एंगल नहीं बन रहा है इसका मतलब साई भी क्या होगा, ज़ीरो होगा। ठीक है, कण गति ही नहीं कर रहा है तो गति नहीं कर रहा है इसलिए साई बराबर ज़ीरो रख दिए हमने, तो हमको यहाँ से मिल जाएगा C one is equals to minus mu upon lambda log कितना मिल जाएगा सी। ये है समीकरण चार। इसको फीडबैक हम करते हैं, psi is equals to mu upon lambda log lambda t plus c minus mu upon lambda log c. तो यह आ जाएगा psi is equals to mu upon lambda, यह आ जाएगा log a minus log b, कितना हो जाएगा log lambda t plus c upon c। यानी कि आप इसको लिख सकते हैं इस तरीके से, ये हो जाएगा psi is equals to mu upon lambda log of one plus lambda t upon c। अब यहाँ पे देखिए म्यू अपॉन लैम्डा क्या है, अचर है, इसको हम क्या मान लेते हैं ए, और लैम्डा बाय सी ये भी क्या है, अचर है, इसको हम क्या मान लेते हैं बी। यानी कि जो समीकरण होगा psi is equals to a log one plus b t होगा। ये आपका क्या आ गया, आंसर आ गया। तो इस तरीके से ये सवाल बन रहा है, बहुत आसान है, ध्यान से बनाइए, आपसे कोई भी सवाल यहाँ पर बन सकता है। ठीक है, चलिए एक और सवाल बना के देखते हैं जो बहुत बार पूछा गया है। इस टाइप का सवाल आपने पिछले जो हमने पढ़ा था, कौन सा वाला, अभिलंबिक त्रिज्यीय और अभि त्रिज्यीय और अनुप्रस्थ वेग और त्वरण में पढ़ा था, सेम इसी टाइप का एक सवाल हम यहाँ पर भी बना रहे हैं। ठीक है, जल्दी से इसको बनाते हैं। तो हमारा क्वेश्चन है, एक बिंदु समतल वक्र पर इस प्रकार गतिमान है गतिमान है कि इसका स्पर्शरेखीय और और अभिलंबिक त्वरण अभिलंबिक त्वरण बराबर है बराबर है। साथ ही स्पर्श रेखा का स्पर्श रेखा का कोणीय वेग कोणीय वेग अचर है।
वक्र का समीकरण ज्ञात कीजिए। ठीक है, हमको समीकरण निकालना है वक्र का। चलिए सॉल्यूशन देखते हैं इसका। ठीक, क्या बोल रहा है कि उसका स्पर्श रेखीय और अभिलंबिक त्वरण कैसा है, दोनों बराबर हैं। तो स्पर्श रेखीय जो त्वरण होता है d square S by D T square होता है, अभिलंबिक त्वरण जो होता है rho square V square upon rho होता है। ठीक है, तो यदि इसको मैं इस तरीके से लिखूं, हमने D S square by D T square को ये भी लिखा था V D V by D T, इसको चेंज किए वी स्क्वायर अपॉन रो, तो वी से वी क्या हो जाएगा कैंसल, सॉरी यहाँ पे डी एस आएगा, डी एस। ठीक है, यानी कि यहाँ पर हमको मिल जाएगा D V by D V by D S is equals to V upon rho, ये मिलेगा। ठीक, या फिर हम इसको लिख सकते हैं D V by D S into rho is equals to V. ठीक, अब इसको हम क्या लिख सकते हैं, इसको हम लिख सकते हैं D V by D V by D S, और इसको हम लिख सकते हैं D S by D psi is equals to V. और साथ ही हमको क्या दिया हुआ है, हमको दिया हुआ है कि इसको चेंज कीजिए तो कैंसिल क्या हो जाएगा, D S D S cancel हो गया, इसका इफेक्ट कैंसिल होगा, कैंसिल ऐसा नहीं होता है, ये हो जाएगा D V by D psi is equals to V. या फिर आप लिख सकते हैं इसको इस तरीके से D V by V is equals to D psi, यानी कि हमको मिल गया log psi is equals to psi plus log C, जहाँ पे लॉग सी क्या है, कांस्टेंट। ओके, जल्दी से बनाते हैं इसको, हमको इधर भेज दीजिए इसको, तो ये हो जाएगा log psi minus log C is equals to psi, log V आएगा, सॉरी यहाँ गड़बड़ किया है मैंने, ये आएगा लॉग वी, ये भी लॉग वी आएगा, यानी कि log v upon C is equals to psi. ठीक है, ये मिल गया आपको।
ओके, यानी v बराबर v is equals to मिलेगा लॉग हटाने पर e to the power psi और साथ में अपॉन क्या मिल रहा है c, या फिर इसको आप लिख सकते हैं capital C e to the power psi, ये मिल जाएगा। ठीक है, अब <clears throat> v को हम क्या लिख सकते हैं, v को हम लिख सकते हैं d s by D T. इसको हम क्या लिख सकते हैं, d s by D T. तो d s by D T को हम लिख रहे हैं इस तरीके से, इसको ब्रेक कर रहे हैं d s upon d psi और d psi by D T is equals to C e to the power psi. और साथ ही क्या दिया हुआ है कि हमको क्या दिया हुआ है कि जो वेग है, कोणीय वेग d psi by D T, जो कोणीय वेग है वो क्या है, अचर है। इसको हम क्या मान लेते हैं, के। अचर को हमने क्या माना, के मान लिया। तो यहाँ से हमको मिलेगा ये है v। तो इसको हम क्या लिख सकते हैं, d S by d psi into k is equals to C capital E to the power psi. ठीक है, यानी कि हमको मिल रहा है d S by d psi is equals to C upon capital K E to the power psi. बस इंटीग्रेट कर दीजिए इसको। तो इंटीग्रेट करने पर हमको क्या मिल जाएगा, इंटीग्रेट करने पर ये हो जाएगा s, ये हो जाएगा c upon k e to the power psi plus कोई भी कांस्टेंट ले लीजिए, कैपिटल ए ले लेते हैं हम। ठीक है, यानी कि आपको क्या मिला, इसको या कैपिटल बी ले लीजिए और इसको हम ए लिखते हैं, तो S is equals to A E to the power psi plus B, जहाँ पे ए बराबर क्या है, सी अपॉन। तो ये जो हमको मिला ये क्या है, एक, ये हमारा क्या आ गया, एस और साई में संबंध, एस साई में संबंध, जो कि क्या बनाता है, संबंध, यानी ये हमारा वक्र का समीकरण आ गया। ठीक है, ये हेलिक्स का समीकरण है एक प्रकार से, इसको हेलिक्स कहते हैं। ठीक है, तो बेसिकली आप देख सकते हैं कि यहाँ पर जो जो तरीका है बनाने का वो यही है, या तो डिफरेंशिएशन करना है या तो इंटीग्रेशन करना है। ठीक, तो आप जितने सवाल आपको दिख रहे हैं बुक में वो बनाइए, बहुत अच्छा टॉपिक है, बहुत सरल टॉपिक है, इससे सरल टॉपिक इस यूनिट में नहीं। ठीक है बेटा, thank you.